जितने भी स्टूडेंट हैं जो पटवारी और हॉस्टल अधीक्षक भर्ती परीक्षा के लिए तैयारी कर रहे हैं, तो छत्तीसगढ़ में पटवारी के 301 और हॉस्टल अधीक्षक के 390 पदों पर आपका जल्द ही भर्ती निकलने वाला है और इस संबंध में जो है नोटिफिकेशन जारी होगा। और आप लोग अब यह सोच रहे होंगे कि सर आप तो हर वीडियो में बताते हैं कि नोटिफिकेशन आएगा आएगा, लेकिन छत्तीसगढ़ में पटवारी और हॉस्टल अधीक्षक भर्ती परीक्षा जो है कब से शुरू होगा, स्टार्ट ही कब से होगा, नोटिफिकेशन कब से जारी होगा, ये तो बताइए। आप लोगों का यही सबसे ज़्यादा डाउट रहता है। तो मैं आप सभी को बता दूं कि छत्तीसगढ़ में पटवारी और हॉस्टल अधीक्षक के जो भर्ती निकलता है वो आपका दिसंबर में या आपका अक्टूबर नवंबर में इसके लिए नोटिफिकेशन आ जाएगा। फिर एक दो महीने आपका फॉर्म फिल करने में लगेगा, फिर आपका आपको एग्ज़ाम का डेट बता दिया जाएगा कि इस डेट से आपका एग्ज़ाम है और जनवरी में लगभग इसका एग्ज़ाम होता है। तो आपको ये नहीं देखने कि अभी तो सात आठ महीने हैं या छः सात महीने बचा है एग्ज़ाम में और हम लोग अभी से नोटिफिकेशन और ये जो syllabus है इन सब की जानकारी जो है क्यों रखें। तो सबसे बड़ी बात और सबसे बड़ी गलती आप लोग यही करते हैं। अब मैंने आपको बता दिया कि छत्तीसगढ़ में पटवारी के 301 और हॉस्टल अधीक्षक के 390 पदों पर जो है भर्ती निकलने वाली है और ये आपका नवंबर दिसंबर में आता है और जनवरी में आपका एग्ज़ाम होता है। तो अब आप लोग वीडियो को नहीं देखेंगे तो मैं आपको बता दूं कि सात आठ महीने बचा है, तो आप लोगों को तो खुश होना चाहिए कि नोटिफिकेशन अभी जारी नहीं हुआ, सात आठ महीने हमारे पास टाइम है, उसके बाद जो है नोटिफिकेशन तो खुद ही जारी होगा। तो इससे अच्छे सात आठ महीने में हम लोग पूरा syllabus और एग्ज़ाम पैटर्न को समझ पाएँ और अच्छे से तैयारी कर पाएँ, जिससे जब नोटिफिकेशन आएगा हम लोग एग्ज़ाम देंगे तो सभी चीज़ें पूरा कॉन्सेप्ट हमारा क्लियर होगा, तो हम एग्ज़ाम में बेस्ट परफॉर्म अपना कर पाएंगे, अपना हंड्रेड परसेंट दो सौ प्रतिशत एग्ज़ाम में देंगे और हमारा सिलेक्शन हो जाएगा। ये आपको सोचना चाहिए, ये नहीं कि नोटिफिकेशन अभी जारी नहीं हुआ और आप सर वीडियो बनाते हैं। तो मैं आप लोगों को मोटिवेट करने के लिए वीडियो बनाता हूं, क्योंकि आपके पास जो टाइम है और सभी चीज़ों का वीडियो जो सात आठ महीने आपका पटवारी और हॉस्टल अधीक्षक के लिए बचा है वो सब में मैं आपका सात से आठ महीने में पूरा पटवारी और हॉस्टल अधीक्षक भर्ती के लिए आपका पूरा तैयारी, ये सोचिए कि कंप्लीट कोचिंग मैं आप लोगों को करा दूंगा कि हिंदी के लिए आपको पूरा ग्रामर आता है, इंग्लिश ग्रामर आता है, कंप्यूटर में कंप्यूटर से क्वेश्चन आता है, सभी चीज़ें आपका पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। सात आठ महीने बचे हैं, जब नोटिफिकेशन जारी होगा तब तक आपका पूरा तैयारी हो जाएगा। मेरे रहते हुए आपको कोई परेशान और चिंता करने की बात नहीं है। मैं आप लोगों को कंप्यूटर का पूरा नॉलेज दूंगा, सभी चीज़ें आप लोगों के लिए वीडियो के माध्यम से अपलोड कर दूंगा, फिर आप लोग देख सकते हैं, जिससे आप लोग हिंदी में, इंग्लिश में, छत्तीसगढ़ की सामान्य जानकारी, इकोनॉमिक्स, संविधान हो गया, सभी चीज़ें, भारतीय अर्थव्यवस्था या इकोनॉमिक्स, सभी चीज़ों को, गणित को, हर एक चीज़ को आप जो है बारीकी से और अच्छे से समझ पाएंगे। और जब नोटिफिकेशन जारी होगा तो आप में से जितने भी स्टूडेंट जो मेरे वीडियो को देखते हैं उन्हीं में से किसी स्टूडेंट का जो है सिलेक्शन पटवारी और हॉस्टल अधीक्षक में ज़रूर होगा। तो मैं जो पुस्तकें बताता हूँ, जो आपको टाइम शेड्यूल बताता हूँ और सभी चीज़ें जो मैं आपको बताता हूँ वो आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण होता है। मेरे बातों को आप लोग गौर से सुनिए और गौर से ध्यान से सुनिए और उन बातों पर जो है फोकस कीजिए कि मैं जो है क्या कहना चाहता हूँ आप लोगों से। तो इसके लिए जो है नोटिफिकेशन जारी होगा, इसके लिए आप जो है कंफ्यूज मत होइए। और मेरे पास कंप्यूटर का पूरा नॉलेज है, कंप्यूटर का पूरा नोट्स है। तो आप लोग आप बोलेंगे कि सर आप अपनी तारीफ़ खुद कर रहे हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैंने आप लोगों को हर बार मैं आपको बोलता हूँ कि आईटीआई कोपा करना चाहिए, तो मैं आपको बता दूँ कि मैंने खुद आईटीआई कोपा किया है। तो कोपा में पूरा कंप्यूटर शुरू से आखिर तक पूरा बताया जाता है। कंप्यूटर कैसे कोई भी नॉलेज नहीं रहता जो आपको पता ना हो, और उन सब के नोट्स मेरे पास है। तो उन सब के नोट्स का मैं एक एक करके आप लोगों को फंडामेंटल्स हो गया, एम एस ऑफिस हो गया, और जो एम एस ऑफिस हो गया, word pad, note pad, H T M L है, जावा स्क्रिप्ट है, वी बी ए है, सभी चीज़ें और आपको ईमेल के, इंटरनेट के सभी जानकारी आपको पूरा और बैंकिंग के बारे में, हर एक चीज़ के बारे में आपको पूरा कंप्यूटर के बारे में पूरा आपको नॉलेज दे दूंगा। इंग्लिश ग्रामर का मैंने आपको बताया ना, सभी जानकारी आपको जो है मेरे वीडियो पर, मेरे चैनल पर आप लोगों को मिल जाएगा। तो चैनल को सपोर्ट ज़रूर कीजिए। आप लोग वीडियो को शेयर नहीं करते, वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए, ताकि आप लोग जब तक सपोर्ट नहीं करेंगे तब तक मैं भी आप लोगों को सपोर्ट शायद नहीं कर पाऊँगा, क्योंकि एक मोटिवेशन जब मिलता है, आप ही लोगों से मोटिवेशन मिलता है। जब आप लोग वीडियो को लाइक करते हैं, शेयर करते हैं, तब मोटिवेशन मिलता है। तो शेयर ज़रूर कीजिए, लाइक ज़रूर कीजिए और comment ज़रूर कीजिए। फिर जब सात आठ महीने आपका नोटिफिकेशन आएगा तब तक मैं आप लोगों का एग्ज़ाम जो है अच्छे से आप लोग बेटर परफॉर्म कर पाएंगे और सभी चीज़ों को जान पाएंगे, जिससे आप जो है जब एग्ज़ाम में जाओगे आपके पास एक एक्स्ट्रा एक्सट्रीमली एनर्जी होगा, आप में एक अलग ही एनर्जी होगा एग्ज़ाम को देने का, और एग्ज़ाम को आप क्वालिफाई ज़रूर कर पाएंगे, क्योंकि सात से आठ महीने में सभी चीज़ें मैं आपको बारीकी से अच्छे से समझा दूंगा। तो आपको बुक भी मैं बता देता हूँ। हिंदी के लिए डेली आई एस अकेडमी का आपको लेना है, और जनरल साइंस और जनरल साइंस जीएस के लिए आपको जो है दृष्टि आई एस का क्विक बुक लेना है। इंग्लिश के लिए रश्मि सी दिशा पब्लिकेशन की आपको इसेंशियल इंग्लिश लेना है। कंप्यूटर के लिए परीक्षा मंथन कंप्यूटर एक परीक्षा लेना है। छत्तीसगढ़ की सामान्य जानकारी के लिए आप जो है हरिराम पटेल सर का छत्तीसगढ़ विशिष्ट अध्ययन लेना है, और आपको ऑब्जेक्टिव के लिए प्रतियोगिता सारांश लेना है, और टुटेजा ट्यूटोरियल्स का, और करंट अफेयर्स के लिए विकास परख का मासिक पत्रिका लेना है, और जो है आप करंट अफेयर्स के लिए अर्जुना का करंट अफेयर्स लीजिए, वो बहुत अच्छा है। और इंडियन वर्ल्ड करंट अफेयर्स के लिए प्रतियोगिता दर्पण मंथली मैगजीन रिलीज़ होता है, वो आपको लेना है। गणित के लिए आपको डॉक्टर आर एस अग्रवाल का लेना है और रीजनिंग के लिए आपको अरिहंत का मास्टर रीजनिंग लेना है, जिसमें verbal, non verbal and analytical सभी चीज़ें जो है दिया रहता है। और एग्ज़ाम पैटर्न की बात करें तो आपके पटवारी में डेढ़ सौ क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं, हॉस्टल अधीक्षक में भी डेढ़ सौ क्वेश्चन पूछे जाते हैं। प्रत्येक प्रश्न के लिए आपका एक नंबर होगा, दोनों में निगेटिव मार्किंग रहता है। चार क्वेश्चन गलत करने पर आपका एक नंबर और कट जाता है, तो निगेटिव मार्किंग रहता है, तो इसी से आपको जो है बचना है। और जो एक्यूरेट सही आंसर रहेगा, एक्यूरेट सही आंसर होने पर भी होने पर ही आप एग्ज़ाम को अच्छे से क्वालिफाई कर पाएंगे। तुक्का आपको नहीं लगाना है, क्योंकि तुक्का लगाने पर आपका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा, शायद आपका नंबर और भी कट जाएगा। तो जो जो चीज़ें मैं आपको बताता हूँ, और मेरे चैनल पर इंग्लिश ग्रामर का और प्रीवियस ईयर का question paper, old question paper आप सभी को मिल जाएगा, तो उन वीडियोस को ज़रूर देखिए, जिससे आप लोग एग्ज़ाम को और सभी चीज़ों को बारीकी से समझ पाएंगे। तो I hope कि जितने भी जानकारी मैंने आप सभी को दिया वो सभी जानकारी आपको पसंद आए। अगर जानकारी आपको पसंद आए तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दीजिए, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जानकारी सबसे पहले आप सभी को मिल सके। और कोई भी डाउट्स हो तो प्लीज़ comment ज़रूर कीजिए और वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, ताकि उन्हें भी पटवारी हॉस्टल अधीक्षक और सीजी व्यापम के बारे में नॉलेज मिल सके और वो भी उनको सही जानकारी मिल सके और वो अच्छे से पढ़ाई जो है कर सके और एग्ज़ाम को क्लियर क्वालिफाई कर सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you.